Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Sejal Mishra. So guys, आज के टॉपिक के अंतर्गत हम उपेंद्र नाथ अश्क जी का जीवन परिचय, उनकी रचना और उनका एक प्रसिद्ध हमारा पढ़ना है हमें जो एकांकी है लक्ष्मी का स्वागत की स्टडी इस वीडियो में करेंगे। तो बिना देरी के हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। उपेंद्रनाथ अश्क का जन्म 14 दिसंबर सन 1910 ईस्वी में जलंधर पंजाब में हुआ था और इनकी मृत्यु 19 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। अगर हम बात करें उपेंद्रनाथ अश्क की रचनाएँ की तो उनकी प्रमुख रचनाओं जैसे है सितारों के खेल, गिरती दीवारें, गर्म राख, ये आदमी ये चूहे और लक्ष्मी का स्वागत, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी रचनाओं इन्होंने की है, लेकिन लक्ष्मी का स्वागत हमको आज पढ़ना है और आज हम उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। लक्ष्मी का स्वागत एक मध्यवर्गीय परिवार की कहानी है जिसका मुख्य पात्र रोशन रहता है, ठीक है। और यह कहानी एक तरह से दहेज प्रथा जो हमारी समाज में व्याप्त है, जो हमारे समाज में लालसा सबकी बढ़ी रहती है, कोई सभी के अंदर की संवेदना दहेज के नाते मर जाती है, उसी की स्टोरी को हम इस वीडियो में पढ़ना शुरू करेंगे। तो चलिए और बिना देरी के हम अपना ये वीडियो शुरू करते हैं। जिला जलंधर के इलाके में मध्यम श्रेणी के मकान के दालान में सुबह के नौ दस बजे हैं। बाहर मूसलाधार वर्षा हो रही है। मध्यम श्रेणी के परिवार का एक सदस्य जिसका नाम है रोशन, अपने पुत्र अरुण की बढ़ती हुई बीमारी से बहुत ही ज़्यादा दुखी है। वह अपने पुत्र की नाजुक स्थिति को देखकर घबराता है क्योंकि उसकी पत्नी सरला का देहांत एक माह पूर्व ही हो हुआ था। अपनी पत्नी की असमय मृत्यु से वह बहुत दुखी है। अब रोशन का सारा ध्यान अपने बेटे अरुण की बीमारी पर सिमट आया है। वह अपना एक एक क्षण उसकी देखभाल में बिता रहा है। इससे इस काम में उसका छोटा भाई, उसके छोटे भाई का नाम भासी है और उसका मित्र सुरेंद्र उसे पूरा सहयोग देते हैं। रोशन अपनी पत्नी के मृत्यु के दुख को भूल नहीं पाता कि उसका पुत्र डिप्थीरिया डिप्थीरिया गले के रोग से संक्रमित हो जाता है। उसकी स्थिति प्रतिक्षण बिगड़ती जा रही है। वह अपने भाई भासी को डॉक्टर को लेने के भेजता है। उसका मित्र सुरेंद्र उसे हिम्मत बताता है, किंतु बाहर के मौसम को देखकर उसका मन और डरता है। वह सुरेंद्र से कहता है कि मेरा दिल डर रहा है सुरेंद्र, कहीं अपनी माँ की तरह अरुण भी मुझे धोखा न दे जाए। रोशन के बेटे के इलाज के लिए बाहर से दवा लाना, डॉक्टर को बुलाना इत्यादि काम भासी और सुरेंद्र तत्परता से करते हैं। भले ही बाहर कितनी भी तेज वर्षा है, तूफान है, फिर भी वो घर और बाहर एक कर देते हैं। कोई भी असावधानी नहीं बरतते, फूक फूक कर कदम रखते हैं। रोशन अपने बेटे का इलाज डॉक्टर जीवाराम से भी करवाता है, किंतु उनसे लाभ नहीं होता। हालत पहले से ज़्यादा ख़राब हो जाती है, इसलिए रोशन ने भासी को दूसरे डॉक्टर को बुलाने को कहा। डॉक्टर आता है, जाँच करके इंजेक्शन लगाता है, नुस्खा लिख देता है और बाज़ार से दवाई लाकर समय समय पर देने की सलाह देता है। वह रोशन को धैर्य से काम करने को कहता है और सावधानी पूर्वक अरुण की बीमार की देखभाल करने की हिदायत देता है। इसी बीच रोशन की माँ सुरेंद्र से अरुण का हालचाल पूछती है और सुरेंद्र के कहने पर कि उसकी हालत पहले से और भी ज़्यादा बिगड़ती जा रही है, माँ डॉक्टर और रोशन पर बरस पड़ती है और कहती है, यह डॉक्टर जो ना करे सो थोड़ा। लाख मना करने पर भी रोशन ने डॉक्टर को बुलवाया, भेजा, बहू सरला को तो इन लोगों ने मार ही डाला। जो सुरे, रोशन की माँ रहती है वो कहती है कि बहू सरला को तो डॉक्टर ने मार ही डाला, अब अरुण के पीछे भी हाथ धोकर पड़े हैं, उसे जरा बुखार क्या हुआ, उसकी छाती थोड़ा जम क्या गई होगी, बस मैं घुट्टी दे देती वह ठीक हो जाता, वह मुझे बच्चे को हाथ भी तो नहीं लगाने देते। इसी बीच सियालकोट के व्यापारी रोशन के लिए रिश्ता लेकर आते हैं। रोशन की माँ उनसे मिलने के लिए कहती हैं। सुरेंद्र अरुण की बीमारी के कारण अपनी असमर्थता जताता है। रोशन की माँ सुरेंद्र से कहती हैं कि आप जाइए और अपने दोस्त रोशन को समझाइए कि वो शादी के लिए तैयार हो जाए, लेकिन सुरेंद्र अरुण की बीमारी के कारण अपनी असमर्थता जताता है। रोशन पुत्र प्रेमी में क्या है, दुखी है। वह अपनी माता को रिश्ते वाले को वापस लौटने को कहता है। रोशन की माँ पुनर्विवाह का समर्थन करते हुए उसे राम प्रसाद व उसके पिता का उदाहरण देती है। फिर रोशन का पिता आता है, अरुण की बीमारी के बहाने बाजी बताता है क्योंकि रोशन सियालकोट वाले से नहीं मिलना चाहता। वह रोशन को आवाज़ लगाकर बुलाते हैं। रोशन ने रिश्ते से इनकार कर दिया, वह सगुन लेने को को कहता है और उसके पिता कहते हैं कि मैं घर आई लक्ष्मी का अनादर नहीं करूँगा। रोशन के पुत्र की अरुण की हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही थी और उसके पिता जबरन की मैं घर आई लक्ष्मी का अनादर नहीं करूँगा जाके शगुन ले लेते हैं। जैसे ही वो शगुन लेकर आते हैं और रोशन की माता को बधाई देते हैं, इसी बीच अरुण संसार से विदा ले लेता है और रोशन मृत बालक अरुण का शव लिए बाहर आता है। रोशन के पिता हाथ से हुक्का गिर जाता है और माँ चीख मारकर धम्म से सिर थामे बैठ जाती है। सुरेंद्र के सवाल माँ जी जाकर दाने लाओ और दिए का प्रबंध करो के साथ एकांकी का समापन हो जाता है। इस प्रकार इसके कथासार से स्पष्ट हो जाता है कि लक्ष्मी का स्वागत एकांकी उपेंद्रनाथ अश्क जी का प्रमुख एकांकी है, जिसमें इन्होंने मध्यवर्गीय परिवार की धन संबंधी दुर्बलता का व्यक्त किया है। ठीक है, तो और इसके साथ ही इसके साथ ही इसमें बताया गया है कि रोशन अपनी पत्नी की मृत्यु के सदमे से उबर भी नहीं पाया था कि उसके माता-पिता उसके दूसरे विवाह का शगुन लेकर लक्ष्मी का स्वागत करने के लिए तैयार हो जाते हैं। सो गाइज़, आज के लिए इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से फिर से मिलती हूँ।